तो आप नेक्स वीडियो जरूर देखिएगा हमें यहांपर केबल दिया हुए, केबल में सबसे पहले आपको FBD आपको हर केस में हर क्वेश्चन में बनाना होता है तो FBD में क्या क्या चीज़ आती है, FBD में हमें बताना होता कि इसमें टेंशन किना हो रहा है यहांपर 20, 60 और 30 निर्ट में फोर्स लग रहा है, इसलिए यह केबल डिफार्म हुआ तो A से B तक का जो वायर है इसका हम T1 देंशन देदेंगे B to C के लिए T2 and C2D के लिए T3 and D2E के लिए T4 साथ ही साथ इनका inclination हमें दिखाना होता है यह हो जाएगा टीटा 1, यह हो जाएगा टीटा 2, यह हो जाएगा टीटा 3 and यह हो जाएगा टीटा 4 और यहांपर supports है, इस supports होटा कि हमें लगाने पड़ते हैं उसके reaction तो अगर मैंने इस support हटा दिये, तो यहांपर आजाएगे 2 reaction, क्योंकि यह hinge था, तो एक reaction एससाइड और एक reaction एससाइड जो कि है AX and AY यहांपर धान यह रखना है कि यह हमने लेटे टाइमे correct drop किये है, क्योंकि यह नीचे force खीच रहा है, तो इसका reaction force इसी direction में होगा तो हमें यह जो force T1 है, T1 का value directly मिल जाएगा, अगर हमने AX and AY का value मिल गया, फिर यहांपर दूसरा reaction था E point पर, E point पर reaction हिंच का था, तो हिंच पर यहांपर EX, यहांपर Y में EY, तो वही चीज कि यहांपर यह नीचे feature है, तो फिर आपका reaction यहां से ऐसा होगा, जो कि है T4, तो मुझे अगर EX and EY का value मिल गया, तो मुझे T4 का value मिल जाता है, और उसे तरह T1 and T4 भी मिल जाएगा, तो first time होता है FBD, FBD अब यह complete हो गया, उसके अधम लगाते है equilibrium condition, जो कि दे FX, FY and moment equal to 0, तो सबसे पहले summation f of X equals to 0, summation f of X equals to 0 में सभी forces जो X मिलाते हैं उनका add करते है तो पहला force है AX, AX जाना negative में, तो minus AX, then EX जाना negative में, sorry positive में, that is plus EX equals to 0, therefore हम यहाँ से मिला AX equals to EX, then हम करेंगे यहाँ पर summation f of Y and उसे equal करेंगे 0 से, Y में क्या क्या forces है, सबसे पहला force Y में है, AY, पहला force AY, then यहाँ पर EY plus EY, then इस साइड नीच जा था, force 20 minus 20, क्योंकि यह जा रहता, then minus 60 and minus 30, और यहाँ पर और और कुछ 5 में force नीच है, equal to 0, अब हम करेंगे moment, and moment हमें लेना है A point पर, धान रखना है कि केबल के questions off by the time, हम इस साइड से इस साइड की तरफ बढ़ेंगे, वो लॉजिकल है, वो में आगे बताऊंगा कि क्यों हम वैसा कर रहें, तो हम हम यहाँ पर पहले लेंगे moment with respect to A, moment with respect to A लिया, तो हमें पास A x a y 0 होगे, next force है 20, force है 20, into उसके लिए perpendicular questions आपका, यहाँ पर 2 meters कर था, 20 into 2, रखा पहन यह घुमा clockwise, positive, next force है 60, 60 है मेरा force, into उसके लिए perpendicular questions यहाँ से यहाँ तक, 3 plus 2, 5, that is 5, रखा पहन यह घुमा clockwise, next force है 30, 30 into, 2, 3 plus 2, 5, plus 2, 7, 13 into 7, रखा pen गुमा यह घुमा clockwise, अब है EX, EXE force के लाइन यह रही, और मुझे question में यहाँ पर यह distance दिया होता है, suppose यह distance दिया है 1 meter, तो मेरा EX into आ जाएगा 1, EX into 1, रखा हमने पर पहने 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 पहन गुमा anti-clockwise, that is minus, then last में बचा हमारा EY, EY की force के लाइन यह रही, रहा किया पर बनीकल तो बचा बचा बना यह फिर 2 plus 3, 5 plus 2, 7 plus 1, 8, तो यह हुआ EY into 8, and रखा पहन गुमा यह गुमा anti-clockwise, that is minus, equal to 0, तो हमें 1st step में कुछ भी नहीं बलता, कुछ भी साथमी हुआ तो आपर ह Then second step होता है, अब हमें देखना है कि second step में केबल का किसी एक point से vertical distance दिया होता है, हमें support तक का, तो यहाँ पर यह 4 meters का vertical distance दिया है A support तक, support A था, उस support से 4 meter का distance दिया है C point तक, तो हमें C point से cable ब्रेक करना है, मतलब जहां तक का vertical distance पता हो, अगर आपको B तक का पता है तो आपको से ब्रेक कर सकते हो, अगर आपको C तक का पता है तो आपको C से ब्रेक करना है, अगर दोनों पता है, तो C से भी ब्रेक कर सकते हैं, और B से भी ब्रेक कर सकते हो, तो अब मैं केबल को ब्रेक करना है, तो अब मैं केबल को ब्रेक करना है, तो मैं केबल को ब्रेक करना है, तो मै कि यहां पर एक फोस था 30 यहां पर नीचे एक फोस था 60 और इस साइड में फोस आता हुआ यह था T2 C to C पॉंट के अब हमने C पॉंट से ब्रेक किया cable को हमें C पॉंट से निकालना पड़ेगा moments में निकालना पड़ेगा moment कि में moment इस स्टेप में moment चाना है with point C यहां ने के करें है जिए जिरो से तो C point के अब हम moment लेंगे तो T2 & 60, 0 हो गया अब next force है 30, मेरा force है 30, इंटू उसके लिए परपनिविसंस, यहाँ देखिए, 30 इंटू परपनिविसंस यह इतना हुआ, जो कि था 2, 30 इंटू 2, रखा पहना है यह गुमा, यह गुमा clockwise, next force है EX, अब यह EX इंटू आपका, जो force है यहाँ पर, distance पता रहेगा, क्योंकि हमें य remaining 3-1, sorry 4-1, 3 हो गया, रखा पहन गुमा, यह गुमा clockwise, and then last force है EY, EY वाले force की लाइन, एक्चेंट की, तो मुझे मिला यह उसका परपनिविसंस, that is 3, तो EY इंटू 3, रखा पहन गुमा, यह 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 गुम solving करेंगे, ता कि आपको जब हमने पहले step में moment निकाला, with respect to A, आपको equation है, EX and EY के term में, और यहाँ पर भी equation है, EX and EY के term में, तो जब आप इसे, 2 equation 2, 9, 3 and equation 4 को solve करेंगे, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, value of EX and value of EY, एक बार आपको EX, EY मिल जा, आपको यहाँ AX, तो इस तरह से हमें यह 4 values मिल गी, एक बार हमें AX, EY, EX, EY मिल जा, तो हम निकाल सकते T1 and T4, क्यों, क्योंकि यह इसके, इन दोनों का resultant था T1, तो मुझे यहाँ पर T1 मिल जाता है, under the root AX का square, plus AY का square, and theta 1 भी उसी तरह से मिल जाएगा, that is tan inverse of AY by AX, similarly, हमें T4 मिल जाएगा, T4 will be equal to under the root AX का square, plus AY का square, and फिर यहाँ पर theta 4 है, इसके लिए, T4 के लिए, theta 4 will be equal to tan inverse of AY by AX, इस तरह से हमें हमारे चार values मिल जाता है, जो कि यह T1, theta 1, T4 and theta 4, अब remaining values के लिए, हम वो joint देखेंगे, जहाँ पर अपने सिर्फ 2 annons है, तो 2 annons आला joint, joint D है, and joint P है, उसका FBD रोग करेंगे, मैं ले रहा है, यहाँ पर joint D का FBD, joint D के FBD में यहाँ पर, मीचे एक फोर्च था, T3 at angle theta 3, and इसे रूपर है फोर्च था, T4 at angle theta 4, अब यहाँ पर हमें T4 theta 4 मिल चुका है, तो हम यहाँ पर values put कर देंगे, and उसे कर देंगे resolve, उसे आप resolve करोगे, suppose मेरा यहाँ पर T4 का value आया था 100, and theta आया था मुझे 30, यह मैं assume कर रहा हूँ, detail solution जो मैं अगला दूँँगा, next video में, उसमें आपको इसका detail answer मिल जाएगा, तो यहाँ पर हमने देखा, कि assume कि T4 है 100, and theta है 30, तो यह हो जाएगा, 100 cos of 30, and 100 sin of 30, अब हम इस पर लगाएंगे, अपनी equilibrium condition, जो कि यह दे, summation f of x equal to 0, and summation f of y equal to 0, इसी force को हम resolve भी कर सकते है, x and y में, तो x में resolve किया, तो T3 sin theta 3 यहाँ, y का, and x का यहाँ, T3 cos theta 3, इस पर हम equilibrium condition लगाएंगे, तो आएगा equilibrium condition क्या, summation f of x equal to 0, x में का क्या force है, x में force है, minus T3 cos theta 3, and plus 100 cos 30, equal to 0, and summation f of y equal to 0, क्या तो क्या आएगा, नीचे जा रहा है, minus T3 sin theta 3, plus 100 sin 30, and sorry, एक और force में भूल गया था, जो कि यहाँ पर 30 का दिया आएगा था, इस point पे, नीचे जाता हो, 30, तो यह भी download जा रहा है, तो minus 30 equal to 0, यहाँ पर में कुछ नी मिला, तो हम इस equation करेंगे 5, and equation number 6, अब अगर हम equation number 6 को 5 से divide करते हैं, तो हमें मिल रहेगा, sin by cos का value, जो कि यहाँ tan, तो अगर मैं इसे divide करूँ, equation number 6 by 5, dividing, dividing equation 6 by 5, तो क्या होगा, 6 वाले equation है, minus t3 sin theta 3, equal to the question, यह term गये, तो minus 30, plus 30 हो जाएगा, and यह term हो जाएगा, minus 100 sin of 30, okay, and इस equation को divide करना है, 5 वाले equation सही, minus t3 cos theta 3, equals to, equal to the set चला गया, तो यह होगा, minus, minus 100 sin, sorry, minus 100 cos 30, तो यहाँ पर आपका t3, t3 cancel होडता है, यह भी cancel होजाएगा, यहाँ पर यह बड़ा value minus का है, तो यह minus sin, और यहाँ पर इसका जो answer हो, minus बाता है, तो भी cancel होजाएगा, तो आपका sin by cos बन जाएगा, tan theta 3, equals to, यह value, तो अगर आपने यहाँ से theta 3, equal to, tan inverse of this value करोगे, तो आपको मिल जाएगा theta 3, अब वो theta 3 का value, आप या तो equation 5 में put करो, या तो equation 6 में put करो, आपको मिल जाता है t3 का value, यह theta 3 जब आप यहाँ पर put कर दोगे इस equation में, तो आपको यहाँ से t3 का value भी मिल जाता है, इस तरह से, अब एक और बार आप या तो joint C लिलोगे, या joint B लोगे, and similar यही steps follow करोगे, तो आपको मिल जाएगा t2 and theta 2 का value, इस तरह से हम solve करते हैं, अपना cables का question, तो आपको अभी अच्छे से आगया होगा cables, इसका detail solution मेरे next video में होगा, आप ज़रू से देखिए, तो दोस्तों, अगर आपको मेरा पढ़ावास समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो प्लीज मेरे वीडियो को like कीजिए, अपने दोस्तों के शेयर कीजिए, और साथी साथ मेरे चानल को subscribe भी कीजिए, thank you,